यकीन मानिए, kgf के निर्देशक प्रशांत नील ने जब मुझे kgf फिल्म की कहानी पहली बार सुनाई थी तो मैंने सिर पकड़ लिया था। उन्हें कहानी सुनाना नहीं आता, वो केवल कहानी दिखाना जानते हैं। और यह बात मुझे अच्छे से पता थी कि इस इंसान को केवल कैमरे की भाषा आती है, मुझे बस उसे ही देखना था। सो मैंने इस फिल्म के लिए हाँ कहा। मेरी अंदर की आवाज़ मुझसे कह रही थी कि सब ठीक होगा। मैं इसके लिए भी तैयार था कि असफल हुए तो क्या होगा। ऐसा ही तब हुआ था जब मैं अपने गांव में एक निम्न वर्गीय परिवार में जीवन जी रहा था। माता पिता मुझे लेकर बहुत डरे हुए थे कि अगर मैं फिल्मी दुनिया में गया तो वहाँ मेरा कोई भविष्य नहीं है। वो जानते थे कि मेरे लिए फिल्मी दुनिया अच्छी जगह नहीं है। वो कहा करते थे कि सिनेमा आसान नहीं, तुम उसे नहीं पा सकते, वो मुश्किल है। वे सब बातें थी, लेकिन उन्होंने मुझे सपोर्ट करना कभी नहीं छोड़ा। जब भी मैं किसी डांस कंपटीशन में जाता या किसी थिएटर एक्टिविटी में शामिल होता तो वे खुश होते थे। उस वक्त वो अंदर से डरे भी होते थे। वो मेरा फिल्मों में जाने का जुनून देखकर शांत हो जाते थे, इसलिए वो मुझे कभी रोक नहीं पाए। पेरेंट्स ने मुझे साफ कह दिया था कि तुम स्टार बनने बेंगलुरु जाना चाहते हो तो जाओ, लेकिन एक बार वापस आए तो फिर तुमको जाने नहीं देंगे। उन्हें लगता था कि मैं वापस आऊंगा, लेकिन मैं नहीं लौटा। आपके अंदर से आती आवाजें कभी गलत नहीं होती। इसका मतलब यह कतई नहीं है कि आप वास्तविकता से दूर हो जाएं। आपकी सच्चाई आपको पता होना चाहिए। यही वास्तविकता आपको हार और जीत, सफलता असफलता के साथ जीना सिखाती है। असलियत से सामना कभी आसान नहीं होता। मैं जानता हूं कि सफलता को संभालना सबसे ज्यादा मुश्किल है। असफलताएं आपको इतनी जोर से मारती है कि आपकी सारी गलतफहमियां दूर हो जाती है। सफलता आपको अलग ही दुनिया की ओर ले जाती है, उस रास्ते से जिसे आपने देखा ही नहीं है। अनजान रास्तों पर आपको सावधानी से चलना होता है। असफलता तो बेहद प्रैक्टिकल होती है। लोग आपको छोड़कर भाग जाते हैं, जो भी आपके करीब हैं वो भी चले जाएंगे। मैंने यह सब बचपन में देखा है। हमारा परिवार जिन्हें अपना मानता था वो सब तब गायब हो गए थे जब हम किसी मुसीबत से निपटने में असफल हो गए थे। ये वही लोग थे जो हमारे करीब थे, हमारे साथ अच्छा समय बिताते थे, सब चले गए। असफलता में आप खुद के साथ जीना सीखते हैं, आप उससे मुकाबला करना सीखते हैं। असफलता तो एक सबक है। जरूरी यह है कि आप चाहे सफल हों या असफल, आप पर इसका कोई असर नहीं होना चाहिए। निश्चित तौर पर जीत से जोश आता है, मुझे भी जीतना पसंद है, लेकिन मुझे इसके असर से बचना होगा। इसका तरीका मैंने यह निकाला है कि आप सफलता को बांट दीजिए। मैं अपनी सफलता को लोगों की जीत मानता हूँ, उन्हें इसका मजा लेने देता हूँ। मैं तो केवल सफलता का उपयोग खुद को मजबूत करने में करता हूँ। कोई शक नहीं होना चाहिए, सफलता ही आपको हिम्मत देती है, मजबूती देती है और आत्मविश्वास भी देती है। इन सब की मदद से ही आप बढ़िया काम जारी रख सकते हैं। लेकिन याद रखिए, अगर आप असफलता के लिए तैयार नहीं हैं तो सफलता के लिए भी आप तैयार नहीं हैं। असफलता के लिए आपकी तैयारी ही आपको सफल बनाती है।